हलो एवरिवन हावर यू आई होप एवरिवन इस वेरी फाइन आज हम नाउन्स की एक न्यू वर्कशीट को प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम पहली जो एक्टिविटी है पहला जो क्वेस्चन है उसमें मैच करेंगे और दूसरे में फिल अप जो छोड़ा हुआ है वहां पर ह हम उस ब्लैंक को फिल करेंगे तो मैच में हमें एक तरफ पोटो दी हुई है इमेज बना कर दी है और उसके सामने उसकी केटेगरी दी है कि वो प्लेस है परसन है एनिमल है या फिर थिंग है तो चलिए एक बार फिर से रिवाइज हो गया कि नाउन इस दा नेम ओफ एनिप प्लेस परसन अनिमल और थिंग नाउन याने संग्या वो क्या होती है वो नाम होता है किसी भी जगह का किसी भी इनसान का किसी भी जानवर का या फिर किसी भी वस्तू का किसी भी चीज का इसी तरह से नेक्स है उसमें भी इमेज दी होई है और वहां पर हमें मैच नहीं करन वहाँ हमें सामने लिखना है कि यह person है, animal है, place है या फिर कोई thing है, तो चलिए start करते हैं, सबसे पहले है एक elephant, यह क्या है, यह तो एक animal है, तो चलिए इसको हम animal से match करते हैं, next क्या है बताइए, next है, एक place, जिसके उपर, यह देखिए, first date का sign बना है, तो यह एक hospital है, और hospital है, तो यह क्या है, एक place है, इसको हमने यहाँ place से match किया, yes, इसके बाद है, pencils बनी हुई है, तो two pencils हैं, तो यह thing है, इसको हमने यहाँ match कर दिया, और उसके बाद यह एक, देखते हैं, क्या बना हुआ है, यह एक, कोई person है, जो इस तरह से खड़ा है, ऐसे लग रहा है, जैसे कोई traffic policeman हूँ, तो इसको हम person से match करते हैं, आप बताईए, कि यह जो person है, यह क्या है, ठीक, अगर आपको पहचान में आता है, तो आप देखिए, और बताईए, comments में, कि यह person क्या है, मुझे तो ऐसे खड़ा लग रहा है, जैसे कोई traffic policeman हूँ, अब इसके बाद नीचे वाली activity में आते हैं, तो यहाँ पर एक person बना है और यहाँ पर हमने person को drag करके word को रख दिया है, इसके बाद यह side में एक map है, map तो place होता है, तो यहाँ पर हमने place word को drag करके इधर रखा, इसके बाद bed है, तो bed तो एक thing है, ऐसे, और यह जो bird बनी है, यह एक animal है, यानि कि यह जीव है, यह कोई जीव जनतु जो हम बोलते हैं और animals भी आते हैं, birds भी आते हैं, और insects भी आते हैं, तो इस तरह से हमने इनको match किया है, जब हम ऐसे ही छोटी-छोटी practice sessions करते हैं, कुछ-कुछ दो-दो-चार-चार words के, तो हमारी वो practice और भी पक्की होती चली जाती है, तो यह जो छोटा सा वीडियो है, इसको आप अपने छोटे भाई-बेहन को, अपने friends को, या फिर अपने साथ के ही friends को, जिनको अच्छे से practice करनी है, शेयर कर सकते हैं, और आप अपने आभी इन वर्स को लिख करके, प्रैक्टेस करके, अपनी और study अच्छी कर सकते हैं, ठीक है, तो वीडियो को like कीजिए, शेयर कीजिए, और चैनल को subscribe भी कर लिजिए, जिससे specific पिल्कूल छोटे-छोटे आप वीडियो देखकर learn कर सकें, और अपनी practice को और अच्छा कर सकें, happy learning everyone.